बीरभूम के किसान भी कर रहे हैं कमाल। पाँच एकड़ में लगे 15000 पेड़ में लटक रहे इस फल का क्या है नाम? किसान हो रहे हैं मालामाल, साल में कर रहे हैं लाखों की कमाई। डायबिटीज को छू मंतर करने वाला इस फ्रूट को मार्केट में भरपूर है डिमांड।
कमल जैसा दिखने वाला इस फ्रूट का नाम ड्रैगन है। ड्रैगन फ्रूट का साइंटिफिक नाम हिलोसेरस अंडस है। ड्रैगन फ्रूट कमल जैसा दिखता है, इसलिए इस फ्रूट का नाम संस्कृत शब्द कमलम भी है। यह फल मुख्य रूप से दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है। गुजरात में कच्छ, नवसारी और सौराष्ट्र जैसे हिस्सों में ड्रैगन फ्रूट को बड़े पैमाने पर उगाया जाता है। ड्रैगन फ्रूट दो तरह का होता है, एक सफेद गुद्दे वाला और दूसरा लाल गुद्दे वाला। इसके फल फूल बहुत ही सुगंधित होते हैं, जो रात में ही खिलते हैं और सुबह तक झड़ जाते हैं। ड्रैगन फ्रूट में प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट के साथ-साथ फ्लेवोनोइड, फेनोलिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड, फाइबर और एंटी इंफ्लेमेटरी के गुण भी पाए जाते हैं, जो इम्यूनिटी को बढ़ाने और डायबिटीज को कंट्रोल करने में मदद कर सकते हैं। अब इस फ्रूट को बंगाल के बीरभूम जिला में बड़े पैमाने पर इसकी खेती की जा रही है, जिसमें लाखों की आमदनी किसान कर रहे हैं, जो झारखंड के जिलों से सटे क्षेत्र में इसकी खेती बड़े पैमाने पर की जा रही है।
नमस्कार, जोहार आदाब, मैं हूं आपका आज़ाद और आप देख रहे हैं Johar News. आखिरकार आज आपको हम लेके आ गए हैं एक ऐसे रेगिस्तान क्षेत्र में जहां पर आप पौधों को देखेंगे तो आपका सर चकरा जाएगा। तो चलिए और बताएंगे कि अभी हम कहां पहुंचे हुए हैं। तो हम बता दें कि आज हम पहुंचे हुए हैं पश्चिम बंगाल के बीरभूम डिस्ट्रिक्ट पे, और पश्चिम बंगाल के बीरभूम डिस्ट्रिक्ट का ये राजनगर प्रखंड है, राजनगर ब्लॉक है। और आप तमाम इस पेड़ को देख करके सोच रहे होंगे कि आखिर इस पेड़ कौन सा क्या पेड़ है। लगभग पाँच एकड़ में फैला ये तमाम ये ज़मीन जो है पाँच एकड़ में लगा ये फल या ये पेड़ आखिर किस कौन सा फल देता है, तो वो सारी चीज़ें हम बताएंगे। लेकिन आप इस तस्वीर को देखें ध्यान से कि इस फूल का क्या नाम है और इस पेड़ का क्या नाम है। यदि आप लोगों में से किसी को इसके बारे में जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य कमेंट करें। हम बता दें कि अभी हम पश्चिम बंगाल के बीरभूम डिस्ट्रिक्ट में हैं और बीरभूम डिस्ट्रिक्ट का ये राजनगर प्रखंड है और लगभग पाँच एकड़ में फैला ये पौधा जो आप देख रहे हैं, इस पौधे में से होने वाला फल से यहाँ के किसान कर रहे हैं लाखों की कमाई। तो क्या कुछ ये पेड़ कौन सा फल देता है, क्या मार्केट वैल्यू है, मार्केट प्राइस है, सब कुछ हम बताएंगे। वो तमाम किसान भाई भी हमारे साथ बैठे हुए हैं। तो चलिए हम बात करते हैं आखिर इस पाँच एकड़ फैले इस पौधे का क्या नाम और कौन सा फल देता है। तो हम बात करते हैं किसान भाइयों के साथ। क्या नाम हुआ आपका?
मन्नान खान।
मन्नान खान। और आपका सर क्या नाम हो गया?
शंकर पोद्दार।
तो आप लोग किसान हैं?
जी हाँ हम लोग किसान है।
कौन सा जगह है ये मन्नान भाई, ये बताइए।
ये हमारा गांव का नाम है कानमोड़ा, पंचायत भवानीपुर है और ब्लॉक राजनगर है।
हम्म। तो ये जो तस्वीर में देख रहे हैं, जो लगभग पाँच एकड़ में फैला लंबा चौड़ा ये जो पौधा सब लगा हुआ है, क्या नाम है इस गाछ का?
इसका नाम है ड्रैगन फ्रूट।
ड्रैगन फ्रूट का पेड़।
जी।
कितना पेड़ लगाए हैं आप लोग इसका?
पंद्रह हज़ार पेड़ लगाया है।
पंद्रह हजार पेड़ लगाए हैं। ये क्या कर ड्रैगन फ्रूट होता है क्या है, इसके बारे में बताइए।
ड्रैगन फ्रूट में आप कैंसर का बीमारी बीमारी हो ये होता है। कैंसर, डायबिटीज़, जॉन्डिस और पेट का बीमारी और जो जो लड़की लोग बच्चा होने का टाइम जाता है उसका बच्चा भी खाने से उसका बच्चा भी अच्छा होता है।
हाँ।
उसका
ड्रैगन फ्रूट के कई मतलब लाभ बता दिए आप, इसके फायदे बता दिए आपने। तो ड्रैगन फ्रूट आपने ये कब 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 लगाया, ये फ्रूट ये पेड़ जो लगाया, कहाँ से आइडिया आया ये लगाने का?
ये हम लोग का जानकारी हुआ।
लोगों से जानकारी हुआ, लोगों से जानकारी हुआ और जानकारी के बाद जो है सो हम लोग इस पर थोड़ा सा चिंतन मनन किए तो लगा बहुत अच्छा है, इसलिए जो है सो फिर बाहर से उसका पौधा मंगाए।
हाँ। हम्म। तो आपको बता दें कि कई किसान भाई केला के पेड़ लगाते हैं, केला का पौधा, आम का और कई तरह का पौधा लगाते हैं, लेकिन आप इस तरह के क्षेत्र में ड्रैगन फ्रूट, ड्रैगन का नाम सुने होंगे चाइना का, चीन का, लेकिन ड्रैगन फ्रूट के बारे में बहुत कम लोगों ने सुना होगा। लेकिन आज आपको हम उस पेड़ से, पौधे से रूबरू करवा रहे हैं। तो आप लोगों ने लोगों से सुना, रिस्क कैसे ले लिया ड्रैगन फ्रूट का पेड़ लगाने का?
हाँ, थोड़ा सा ये मरुभूमि टाइप का, सूखा टाइप का ज़मीन था और ये कंटीली गाछ है, इसमें उतना पानी उनी का ज़रूरत नहीं था, तो हम लोगों ने एक बार रिस्क खेलने के लिए तैयार हो गए।
कि इस जो पेड़ का जो एज है, उम्र कितना हो गया?
ये अभी पाँच साल के लगभग हो गया, पाँच साल छः साल।
तो ये जो फल जो है कितना साल से देना शुरू कर देता है?
दूसरे साल से, दूसरे साल से।
तो एक पेड़ में हमें बताइए कि कितना पौधा आता होगा, ए, फल आता होगा?
इस साल बर साल बढ़ते जाता है, पहले दो किलो, तीन किलो, पाँच किलो, आज तो उम्मीद है कि बीस किलो प्लस हो जाना चाहिए।
हम्म। एक पेड़ में 20 किलो ड्रैगन फ्रूट आ रहा है। और जो निराश हो जाते हैं कि हमारी ज़मीन उपजाऊ नहीं है, मरुभूमि है, ऐसे में अपने क्या ज़मीन पे क्या लगाएं, पानी की समस्या है, लेकिन उस सपने को और उस प्रॉब्लम को ये किसान भाइयों ने सॉल्व कर दिया, क्योंकि इस इस तरह के ज़मीन जो है, रेतीली ज़मीन पर ड्रैगन फ्रूट का पौधा लगाया और अब जो है एक पेड़ में लगभग 20 किलो बोले, 20 किलो आया।
जी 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 जी।
क्या मार्केट वैल्यू है, रेट क्या है इस फ्रूट का?
मार्केट के मार्केट वैल्यू तो खुदरा में तो बाज़ार में तीन सौ रुपया बिकता है, लेकिन हम लोग होलसेल में देते हैं दो सौ दो सौ के लमसम में, दस टका कम और बेसी में बेच देते हैं, घर से आके ले जाता है।
हम्म। घर से आ गया।
जी।
इसका मार्केट कहाँ है? ये क्या नज़दीकी मार्केट कौन सा है?
अभी तो सिउड़ी वो जो है सो बोलपुर और वो मालदा अभी सबसे टॉप है, वहाँ तो हॉल डीलर लोग हैं, वहाँ एक एक गाड़ी दो दो गाड़ी जितना देना होगा वहाँ मालदा के लोग आके यहाँ से ले जाते हैं।
आपको बता दें कि पाँच एकड़ में पंद्रह हज़ार से प्लस पेड़ लगा हुआ है और अब जो है पाँच साल हो गया इस पेड़ का, अब जो है इस पेड़ में बीस बीस किलो का फसल आएगा और जो इसका होलसेल प्राइस है वो दो सौ रुपये किलो। तब तो आप सीजन में ज़बरदस्त कमाई हो रहा होगा इसमें।
हाँ ठीक है, सब फसल से अच्छा है।
हम्म।
जितना
समस्या क्या है लगाने में और इसको देख रेख में क्या कुछ सुविधा है?
कुछ समस्या नहीं है इसमें, थोड़ा सा खर्च है शुरू में।
हम्म।
इसको लगाने में ये पोल जो देख रहे हैं, हर हर गाछ के पास एक पोल देना पड़ता है, उसको ऊपर से रखने के लिए एक मचा टाइप का, मैंने यही थोड़ा सा लगाने में फर्स्ट साल में खर्च है, उसके बाद 25 साल तक इसमें फसल लेते रहिए।
हम्म। आप पूरा
एक बार लगाइए 25 साल तक कंटिन्यू चलेगा।
माने एक बार लगाइए पच्चीस साल तक फसल खाते रहिए। टपक सिंचाई भी लगाए हैं, टपक के द्वारा करते हैं।
हाँ, टपक से सिंचाई लगा हुआ है।
आ, और ये जो पौधा जो है कहाँ से मंगवाएं आप लोग?
ये पौधा पहले कहाँ से, राना घाट से फर्स्ट में आया था,
रानाघाट।
हम्म।
राना घाट जगह का नाम है। अब तो यहीं यहाँ भी इसी इस, इसका ब्रांच तोड़ तोड़ करके काट काट करके यहाँ पर नर्सरी तैयार किया जाता है।
और आप आप नर्सरी भी तैयार किया।
हाँ अभी
बता दें कि यदि जो किसान भाई अपने ज़मीन पे, जिसकी ज़मीन पे उपजाऊ नहीं है, जो जिसकी ज़मीन, वो यदि ड्रैगन फ्रूट का पौधा लगाना चाहते हैं तो ये उसकी नर्सरी भी ये लोग कर रहे हैं, यहाँ पर से वो बेच भी रहे हैं, नर्सरी बेच रहे हैं, यहाँ से लोग आते भी खरीदने ले जा रहे हैं।
जी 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 हाँ हाँ ले ले आता है।
अच्छा ये बताइए, जो ये पंद्रह हज़ार पेड़ लगाए और इस पेड़ को देख रेख करने में क्या कुछ लगता है कि घास वगैरह का ये खाद या एक टोटल ऑर्गेनिक मेथड से बन इसको कर रहे हैं,
ऑर्गेनिक।
ऑर्गेनिक है भी चल रहा है, इसमें उतना तो ज़रूरत नहीं है। और हम लोग जो ये पंप, ये जो ये टपक जो सेट लगा हुआ है, उसी में ऑर्गेनिक दवा दे देते हैं और उसी से हो जाता है।
यानी केमिकल यूज कर रहे हैं इसमें,
केमिकल नहीं, ऑर्गेनिक केमिकल है वो।
ऑर्गेनिक केमिकल।
जी
और इसको लगाने की क्या विधि है, गोबर वगैरह कुछ देते हैं क्या?
बोलिए बोलिए।
हाँ उसमें गोबर छाड़ देते हैं और खोल देते हैं और आपका जो घास को सड़ा के एक खाद बनाता है भर्मी कंपोस्ट
वर्मी कंपोस्ट टाइप का।
वर्मी
बनाता है। हाँ वही चलता है केमिकल नहीं है।
अच्छा, ऐसा कोई असुविधा कभी कि पेड़ मर मर गया या कुछ हो गया इस तरह?
नहीं, वैसा तो नहीं होता है, पूरा धूप हो जाए, पानी नहीं देने से तब थोड़ा सा दस बीस दिन के लिए टेंशन आता है।
यदि कोई आदमी ड्रैगन फ्रूट खरीदना चाहेगा खुदरा भी, तो आपके पास आता है तो उसको देंगे?
जी जी देते हैं,
देते हैं।
नहीं।
देते हैं।
और
उनको तो हम लोग सस्ता में ही देते हैं, दो सौ अढ़ाई सौ में जिस रेट में होलसेल बिकता है उसी रेट में दे देते हैं खाने वाले के लिए।
उसे और कोई आदमी चाहेंगे लगाने के लिए तो उसको आप आइडिया वगैरह भी कुछ बताएं।
हाँ हाँ सब चीज़ बता दिया जाएगा, चारा दिया जाएगा, मैंने पौधा दिया जाएगा, आइडिया दिया जाएगा, सब चीज़ दिया।
पूरा आइडिया देंगे।
अच्छा, साल में कितना दिन तक ये फसल देते हैं?
छः महीना तक ये जो है सो माने जून से शुरू होता है, मैंने मई से और
आठ महीने तक। आठ महीने।
स्वाद स्वाद कैसा लगता है खाने में?
दिसंबर तक। स्वाद तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा।
और इसमें सभी तत्व, जितना तत्व होता है, सूक्ष्म से सूक्ष्म तत्व इसमें है। ये डॉक्टर हर डॉक्टर लोग अभी मैंने इनको लिखने लगा इसको कि हर चीज़ किसी तरह का शरीर को अपना सब चीज़ संतुलित रखने के लिए इसको ज़रूर खाइए।
बता दें कि ड्रैगन फ्रूट, हाँ छोड़
आजकल डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन में लिखता है ड्रैगन फ्रूट खाइए, ज़्यादा से ज़्यादा ड्रैगन फ्रूट खाइए।
छोड़ दीजिए इसको माइक। हाँ हम बोले। हम्म,
ड्रैगन ड्रैगन फ्रूट में आपका एक सौ प्रकार का बीमारी छूटता है।
हम्म।
इसमें हर बीमारी उसमें आपका
मैंने हर तत्व इसमें मौजूद,
शुगर के लिए भी बहुत फायदेमंद।
शुगर के लिए बहुत फ़ायदा है।
हाँ, कैंसर के लिए भी।
हाँ ये आपका शुगर, कैंसर, डायबिटीज़, आपका पेट की बीमारी के लिए, स्किन स्किन के लिए, हाँ और आपका जो डिलीवरी
हम्म। अरे लोकल मार्केट,
शरीर को संतुलित रखने के लिए इसमें सभी तरह का तत्व है।
एनर्जी है उसमें।
अच्छा लोकल मार्केट में लोकल लोगों में इसके क्या सोच है कि लोकल लोग इसको खाना पसंद करते कि नहीं करते हैं, या इस, इस अफोर्ड कर पाते हैं कि नहीं, इतना महंगा है?
देखिए ये तो अभी बाहर से आया है, अभी सबके सबके अथी तक नहीं पहुंचा है। धीरे धीरे लोग पॉपुलर होते, ये पॉपुलर होते जा रहा है।
तो बता दें कि कई औषधीय गुण से पूर्ण ड्रैगन फ्रूट अब किसान भाई भी अपने खेतों में लगा रहे हैं और उसी का आपका सबूत है कि लोग, लोगों के बीच ये पॉपुलर भी हो रहा है। आपने देखा और दोनों किसान भाइयों से सुना कि ड्रैगन फ्रूट एक ऐसा फ्रूट है जो आपके शुगर के लिए, कैंसर के लिए, गर्भवती महिलाओं के लिए और शरीर को पूरा संतुलित बनाए रखने के लिए ड्रैगन फ्रूट की मांग अब बड़े मार्केटों में देखने को मिलने लगा है, सुनने को मिलने लगा। लोग खरीद भी रहे हैं, यहाँ तक पहुँच भी रहे हैं और जो महाजन है यहाँ डायरेक्ट आते हैं, यहाँ का फस-, फल उठा के लेके जाते हैं। ऐसे में ड्रैगन फ्रूट की मांग बढ़ रही है और अब किसान भाई कम खर्च में, हालांकि खर्च है, शुरुआती खर्च है, लेकिन इसमें मेंटेनेंस जीरो है और ड्रैगन के प्रति अब किसानों की रुचि बढ़ती जा रही है। उसी रुचि का एक नतीजा है कि इस पाँच एकड़ ज़मीन में पंद्रह हज़ार का पौधा लगा, पंद्रह हज़ार पौधा लगा। तो इसी ये खूबियाँ हैं इस ड्रैगन फ्रूट में। इसी तरह का तमाम और खबरें हम दिखाएंगे, आपको रूबरू भी करवाएंगे कि किसान यदि किसी चीज़ से निराश है तो अपने खेतों में किस टाइप का फसल लगाए। तो इसी तरह के खबरों के लिए आप लोग बने रहिए जोहार न्यूज़ साथ। धन्यवाद।